दोस्तों, एक सच्ची कहानी सुनाता हूँ आप सभी को। एक बार एक लड़का जो शहर में रह के अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहा था, उसके पिताजी का देहांत हो जाता है और इसकी वजह से उसके घर की स्थिति और भी ज़्यादा बिगड़ जाती है। उसे समझ में नहीं आता कि वो अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू कैसे करे, वो अपने गांव वापस जाए या अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू करता रहे। फिर उसने एक चीज़, एक डिसीज़न लिया कि अगर वो गांव वापस जाता है तो वो अपने घर की स्थिति जो आज है केवल वैसे ही मेंटेन रख पाएगा, ना कि बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया जीवन दे पाएगा अपनी माँ को, अपने भाई बहनों को। उसने घर में बाकी जो भाई बहन थे उनको उस काम को कुछ टाइम तक के लिए, कुछ काम जो खेती वगैरह हुआ करती थी उसको कंटिन्यू रखने के लिए कहा और अपने आप को एक साल अपने लिए मांगा। एक साल तक इसने शहर में रहकर कबाड़ी का काम शुरू कर दिया और सुबह सुबह ये कबाड़ लोगों के यहाँ से इकट्ठा करता था। जो बुक्स उसको मिलती थी उस बुक्स को ये खुद पढ़ता और फिर ले जाके लाइब्रेरी में बेच दिया करता था। फिर जो पैसे बुक से मिलते उस बुक को बेचने के बाद वो लाइब्रेरी से बुक और कुछ रेंट पे लेता और पढ़ के उसको वापस करता था। इसके इस कबाड़ वाले काम का एक दिन पता चल गया उस लाइब्रेरी के मैनेजर को। उस मैनेजर ने इसको बहुत ही बुरा भला सुनाया और बोला कि तुम कबाड़ी हो, कबाड़ कर काम करो, तुम पढ़ाई वढ़ाई तुम्हारे बस का नहीं है, तुम्हारी औकात केवल कबाड़ वाली है और दोबारा यहाँ मत आना। अगर तुमको बुक बेचनी है तो बाहर रहो, अंदर आने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हारे जैसे लोग चोर होते हैं। इस बात से वो उस लड़के को बड़ा झटका लगा कि यार मुझे चोर कैसे बोल दिया, मैंने आज तक कभी चोरी नहीं करी, मैं 22 साल का हूँ और 22 साल से मैं अपने आप को जानता हूँ कि मैं चोरी नहीं की, तो इसने मुझे चोर कैसे कह दिया। एक जगह पर आके बैठकर बेंच पे रो रहा होता है। इतने पे एक दूसरे व्यक्ति आते हैं और उससे पूछते हैं उसके रोने का कारण, तो ये उनको पूरी कहानी बताता है कि कैसे उस मैनेजर ने मुझे चोर बोला, कैसे उस मैनेजर ने मुझसे कहा कि तुम्हारे जैसे लोग चोर होते हैं, तुम्हारी औकात केवल कबाड़ी की है, तुम कबाड़ी ही रहोगे। इस बात पे उस आदमी ने उससे कुछ सवाल पूछे। उसने पूछा कि एक बात बताओ, तुम उस मैनेजर से कितने टाइम से संपर्क में हो? बोला सर मैं मैनेजर से तो बस कुछ घंटे पहले ही मिला हूँ, नहीं तो वहाँ के जो असिस्टेंट है वही मेरी बुक्स वगैरह परचेज़ किया करते थे और मैं उन्हीं से बुक्स लेकर आया करता था। उसने कहा वो मैनेजर जो तुमसे केवल दो मिनट के लिए मिला और तुम्हें चोर चोर बोल के चला गया, अब खुद से सवाल पूछो कि तुम 22 साल के हो तो क्या इस 22 साल में कभी तुम्हें लगा कि तुम चोर हो? कभी तुम्हें लगा कि तुमने चोरी करके किसी का नुकसान किया है? बोले नहीं, कभी नहीं किया मैंने चोरी, मैंने चोर नहीं हूँ। तो बोले यही तो बात खुद को समझानी है। जब तुम्हें इस 22 साल में नहीं लगा कि तुम चोर नहीं हो, चोर नहीं हो, इस 22 साल में लगा है, तो दो मिनट की उस मुलाकात से तुमने खुद को कैसे ये मान लिया उसके कहने से कि तुम चोर हो? अपनी बात को मान के रखो, उसके कहने या ना कहने से कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। ये लड़का S B I P O की प्रिपरेशन कर रहा था और एक साल डेढ़ साल की कड़ी मेहनत के बाद इस समय ये एस बी आई का पी ओ है। इसका नाम है रोहित कुमार।
तो मेरे दोस्तों, आप सभी लोग इस टाइप से रोहित कुमार जैसी बहुत सारे लोगों की ज़िंदगी में हज़ार तरीके के criticism का सामना करना पड़ता होगा। अगर आपकी लाइफ में भी ऐसे कुछ लोग मिलते हैं, टकराते हैं जो आपको बुरा भला कहते हैं, तो उससे उदास मत होइए, बल्कि रोहित कुमार की तरह उस इंसान की उस बात को अपनी तलवार बनाइए, अपनी एक ढाल बनाइए और, और अपने करियर के लिए, अपने गोल के लिए और मेहनत कीजिए। यकीन मानो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको लोग रोकना चाहते हैं, लेकिन वो रुकते नहीं हैं, क्योंकि वो रोहित कुमार हैं। और अगला रोहित कुमार आपको बनना है। तो याद रखिए, किसी के criticism से अपने कदम को मत रोकिए, कामयाबी आपका इंतज़ार कर रही है। All the best.